हलो दोस्तू, वेलकम टू टेक स्टूडियो, मैं अज़र साबली वाट्सअप पर कई बार ऐसा होता है कि किसी ने मुझे मैसेज भेजा और विदिन अ मीनिट ये विदिन अ सिकेंट मैसेज को डिलेट भी कर दिया लेकिन आपके पास कोई option होता नहीं, डिलेट हो गया तो हो गया लेकिन कई बार लोगों को ऐसा लगता है कि शायद हमारे पास कुछ ऐसा option होता और कि हम जो है डिलेट की हुए message को भी पढ़ लेते लेकिन ये संभव है, possible है ये कैसे possible है, ये मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे किसी के दुवारा भेजे गए WhatsApp पर message यदि वो डिलेट कर दिया गया, तब भी आप पढ़ सकते हैं कि उन्होंने भेजा क्या था तो चलिए आपको बताते हैं कि यदि आपके WhatsApp में कोई message भेज करके delete कर देता है तब भी आप उसे कैसे पढ़ेंगे अब देखे, एक और message मैं किसी को भेजता हूँ और मैं delete कर देता हूँ और उसके बाद हम delete किया हूए message को कैसे पढ़ेंगे, ये आप देखिए ये मैंने लिखा FGH ठीक है, भेज दिया अब देखे, यहाँ पर मुझे भी आ गया, मैं यहाँ पर पढ़ देता हूँ ये मैंने read कर लिया, ठीक है अब जो है, मैं इस phone वाले message को delete कर देते हैं जैसे माल लिजी कि मैंने by mistake इस message को लिख दिया था तो मैं यहाँ से delete कर दूँ और जा करके delete for everyone पे click कर देता हूँ ठीक है, तो यह यहाँ से delete हो गया, मतलब कि हमारे पास से भी delete हो गया ठीक है, अब इस तरह के case में हम क्या करेंगे ताकि हम इस delete किये हुए message को भी पढ़ ले तो इसके लिए हमारे पास एक option होता है, वो यह है कि हम इसको बंड कर लेते हैं, ठीक है और हम play store में जा करके एक app डाउनलोड करेंगे जिसका नाम होगा WAMR, ठीक है अब हम इस app को install करके और इसको set कर लेंगे उसके बाद जब भी हम open करेंगे तो delete किया हुआ message भी हम यहाँ पर पढ़ सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो message वहाँ पर हमने delete किया था वो आप देख सकते हैं, FZHH यहाँ पर लिखा हुआ है मतलब कि WhatsApp में delete हो गया क्योंकि sender ने delete कर दिया लेकिन हम उस delete किया हुए message को यहाँ से पढ़ सकते हैं यानि कि अब से जब भी कोई भी मुझे message करेगा और delete कर देगा WhatsApp के तो हम उस message को यहाँ पर easily पढ़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर वो सारा delete किया हुआ message भी दिखा देता है यह बहुती best option है आपके लिए यदि आपको कोई बार-बार message भेज करके delete करता हो तो तो देख सकते हैं यह कितना बढ़िया option है कि यदि आपको कोई message भेजे और बार-बार delete कर दे तो WAMR नाम का एक app प्ले स्टोर में available है आप इसे install कर लें और उसके बाद जब भी आपको कोई message करके delete करें तो आप उस message को यहां से पढ़ सकते हैं WhatsApp से जी हाँ दोस्तों यह आपने देखा WhatsApp ट्रिक जिसमें आप किसी के दोवारा WhatsApp पर भेजे गए message को delete करने के बाद भी आप पढ़ लेते हैं आप के लिए यह कमाल का होने वाला है और आप के लिए बहुत ज्यादा useful भी होने वाला है क्योंकि कई बार लोगों को ऐसा लगता है कि कास हम यह message पढ़ लेते लेकिन आप आपको यह कहने की जरुरत नहीं पढ़ेगी बलके कोई delete भी कर दे तब भी आप उनका message पढ़ पाएंगे तो यह आपने जाना WhatsApp का एक बहतरीन trick इसी तरह के tips and tricks के लिए हमारे चैनल Take A Studio को subscribe करें और नए वीडियो के update के लिए bell icon को press करना बिलकुल ना भूले